हेलो फ्रेंड्स, Adarsh Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं Ring pakoda Recipe. तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले बैटर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिए हैं, इसमें ऐड किए हैं स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और यहाँ पे हम ऐड किए हैं साबुत जीरा और साबुत अजवाइन और यहाँ पे हम ऐड करेंगे चिल्ली फ्लेक्स। और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ऐड किए हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। तो फ्रेंड इसमें ज़्यादा मसालों का प्रयोग नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हमें मसाले लेना है। तो देखिए इसको बढ़िया से हम मिला ले रहे हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बढ़िया से हमें बैटर रेडी करना है। तो फ्रेंड्स ये बनाना बहुत ही इजी है, कोई भी बना सकता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए हम ऐसे बढ़िया से इसको फेंट लेंगे और उसके बाद हमें इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। इससे बढ़िया से हमारा बैटर सेट हो जाएगा। तब तक यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे लिए हैं प्याज, तीन प्याज लिए हैं और प्याज को छीलकर और अच्छा से धोकर रेडी कर लिए हैं इसको। तो देखिए अब हमें देखिए इस तरीके से प्याज लेना है, मीडियम साइज़ में, ना ज़्यादा बड़ा हो और ना ज़्यादा छोटा हो। तो इस तरीके से हमें प्याज को गोल गोलाई में काटना है बढ़िया से, देख सकते हैं आप इस तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा हमें आराम से ही प्याज को काटना है, ज़्यादा जल्दीबाजी में नहीं, हाथ भी कट सकता है। तो इस तरीके से सावधानी के साथ आप प्याज को काटिए और थोड़ा सा मोटा पतला हो सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए हमने यहाँ पे सारे प्याज को काट कर और रेडी कर लिए हैं। तो अब देखिए हम इसका लच्छा को अलग अलग करना है। तो देखिए हमें इस तरीके से बीच से इसको दबाकर और जो ये छोटा वाला टुकड़ा है उसको हमें निकाल कर अलग कर देना है। अब इस तरीके से एक एक हमें प्याज के लच्छों को बढ़िया से ऐसे हाथ से दबाते हुए और इसको निकाल देना है। देखिए बहुत ही इजी ये निकल जाता है। तो देखिए आप देख सकते हैं कितना बढ़िया। अब इस तरीके से हमें सारे प्याज के लच्छों को निकाल कर यहाँ पे रेडी कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है ये। तो खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पे जो छोटा छोटा टुकड़ा बचा है प्याज का, उसे हमें फेंकना नहीं है, सब्जी बनाएँगे उसमें इसको प्रयोग कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा ये बैटर भी देखिए बढ़िया से सेट हो गया है। तो अब हम इसको थोड़ा सा फेंट ले रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पे आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। इससे बहुत ही स्वाद अच्छा लगता है। तो इसे डालकर और इसमें हम थोड़ा सा इसमें गरम किया हुआ ऑयल ऐड किए हैं। अब इसको बढ़िया से दो तीन मिनट तक फेंटना है अच्छा से।
और उसके बाद हमारा यहाँ पे बैटर रेडी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे पहले से ही तेल गरम होने के लिए रख दिए थे। तो यहाँ पे हमारा तेल भी गरम हो गया है। तो हम थोड़ा सा बैटर डालकर और चेक कर ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे तेल थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया था। तो मीडियम टू लो हमारा गर्म होना चाहिए तेल, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब हम इसे एक एक करके रिंग डालेंगे जो बैटर हम बनाए थे उसमें बढ़िया से कोट करके और इसको अलटते पलटते हुए सुनहरा होने तक इसको फ्राई कर लेना है फ्रेंड। तो हमें इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि अंदर से ये प्याज अच्छा से पके और बहुत ही कुरकुरा ये बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे बनाकर रेडी कर लिए हैं और अब इसे हम चटनी के साथ सर्व करेंगे फ्रेंड। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए।